हम राधा जी की बात करें और कृष्ण का सिक्र ना हो यह तो संभव ही नहीं है क्योंकि राधा और कृष्ण हमेशा से एक दूसरी के पूरक रहे हैं और एक ऐसे आत्मिक प्रेम की मिसाल है जो भौतिक सुखों से बहुत परे है यूँ तो राधा कृष्ण का प्रेम अनाधी काल से चला रहा है पर द्वापर युग में जब भगवान नारायण ने कृष्ण रूपी अवतार लिया तो संसार को प्रेम का सही अर्थ समझाने के लिए कृष्ण की ही अंश राधा ने यमुना के निकट रावल ग्राम में वृष्भान और कीरती के यहां राधा रूप में जन्म लिया और जन्म के साथ ही राधा और कृष्ण की प्रेम कहानी शुरू हो जाती है मगर दोस्तों ऐसी क्या घटनाए और स्थिती बन जाती है कि राधा को कृष्ण के वेरह का सामना करना पड़ता है और कृष्ण क्यों अपनी प्रिय बासुरी को तोड़ देते है इन सब सवालों के जवाब हम इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों कहा जाता है कि राधा जन्म से अन्धी थी और स्वर्ग लोग से ये वचन लेकर ही प्रित्वी लोग आई थी कि जब श्री कृष्ण की प्रिथम द्रिष्टी उन पर पड़ेगी तब ही वो संपूर्ण जगत को देखेंगी अन्यता नहीं तो देखा आपने कैसे शुरुआत से ही दोनों एक दूसरे से जुड़े रहे हैं बच्वन से ही कृष्ण अपनी लीलाओं और बासुरी की मधुर धुन से पूरे बरसाना वासियों का मन मोहित करते रहते हैं और राधा और कृष्ण तो आठ साल की उम्र से ही अपने प्रेम का आनन लेने लगे थे श्री कृष्ण को अपने जीवन में राधा और बासुरी दो ही सबसे प्रिय थे जो आपस में एक दूसरे से गहराई से जुड़े थे जब भी श्री कृष्ण बासुरी बजाते राधा उनके पास दोड़ी चली आती और घंटो बासुरी की धुन में मगन रहती जो उनके प्रेम को और बढ़ाता गया वो यमुना नदी के तट पर बैठ कर घंटों समय व्यतीत करते थे पर उनका ये सुखद समय कुछ ही वर्शो का था क्योंकि जैसे कृष्ण के मामा कंस को उनके व्रंदावन में होने का पता चला उसने तुरंथ ही कृष्ण को मथुरा में युद्ध का निमंतरन दे दिया जिसके लिए कृष्ण को अपनी यशोदा मा और पूरे गाउं के साथ राधा को भी छोड़ कर जाना था कृष्ण और राधा दोनों को पहले से पता था कि कृष्ण अब व्रंदावन वापिस कभी नहीं आ पाएंगे और बहुत समय तक एक दूसरे से मिल भी नहीं पाएंगे तो इसलिए मथुरा जाने से पहले राधा ने कृष्ण से दो वचन लिये पहला वचन था कि राधा के रुदय में हमेशा केवल कानहा का वास रहेगा और दूसरे वचन के अनुसार बृत्यू से पहले उन्हें कानहा के दर्शन होंगे परन्तु इन वचनों को देने के बाद श्री कृष्ण को पता था कि राधा उनके विरह में बहुत विलाप करेंगी तो राधा हमेशा खुश रहे इसके लिए श्री कृष्ण ने भी राधा से वचन लिया कि राधा को कृष्ण की याद में अब एक भी अश्रु नहीं भाना होगा ये वचन लेने के बाद श्री कृष्ण मतुरा की और बढ़ जाते हैं और राधा वरंदावन में ही रह जाती है जिसके बाद से राधा का वर्णन बहुत कम ही मिलता है इसके बाद कृष्ण ने मतुरा जाकर कंस का वद किया और अपने माता पिता देव की वासुदेव को भुप्त कराया और फिर उन्होंने मतुरा से आगे बढ़ कर प्रजा की रक्षा के लिए द्वारका नगरी की स्थापना की जिसके बाद से उन्हें द्वारका धीश कहा गया कृष्ण द्वारका में रुकमिणी और सत्यभामा से भी विवाह करते हैं साथ ही इनके अलावा भी कृष्ण की 16,108 आनिया थी जिनमें से रुकमिणी कृष्ण की सबसे प्रियपत्नी थी पजा और नीकेवल कृष्ण की जवी को देख कर ही उन्हें अपने मन में बसा लिया था और कृष्ण से विवाह के लिए वो अपने भाई भूकमी के विरुद्ध भी चली गई थी प्रेम पत्र के माध्यम से कृष्ण को बुला कर और कृष्ण के साथ भाग गई थी फिर उन्होंने कृष्ण के साथ द्वार का नगरी में सुख पूर्वक अपना जीवन व्यतीत किया और कृष्ण भी अपने दैवीय कारियों में लीन हो गए दोसो आज कल तो हम भौतिक विवाह को ही सच्चे प्रेम का माध्यम मानते हैं पर राधा और कृष्ण तो एक ऐसी मिसाल है जिन्होंने तो कभी विवाही नहीं किया केवल अपने मन और रिदय से एक दूसरे को प्रेम किया और उसी सच्चे प्रेम से एक दूसरे से हमेशा बंधे रहे दोस्तो राधा और कृष्ण के प्रेम की बहुत सी अलग-अलग कताएं है और उनमें से एक प्रच्रित कहानी ये है कि श्री कृष्ण कभी-कभी सोते ही राधे श्री राधे बोल पड़ते थे जो श्री कृष्ण की रानियों को अच्छा नहीं लगता था तो एक बार रुकमिनी ने श्री कृष्ण से कहा कि हे प्रभूर प्रेम तो हम सब भी आप से करते हैं पर ऐसा राधा जी में क्या है जो आप सोते हुए भी उन्हें याद करते हैं तो कृष्ण बोले तुम्हें एक बार राधा से मिलाओ फिर तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा और उनके लिए कुछ लेते हुए भी जाना जिसके बाद रुकमिनी राधा जी के लिए बहुत गर्म दूद ले जाती है और राधा के महल के द्वार पर पहुँचती है जहां वो तेज और ओजवान स्त्री को खड़ा देखती है तो उनसे पूछती है कि क्या आप ही राधा हो तो वो कहती है नहीं मैं राधा नहीं उनकी सेवी का हूँ राधा रानी तो साथ द्वार के अंदर मिलेंगी तो रुकमिनी जी एक दो करके ऐसे सभी द्वारों को पार करती जाती है दोसों जब वो राधा रानी के कक्ष में पहुंचती है तो उन्हें पता चलता है कि राधा कई रातों से कृष्ण नाम जबते हुए जाकती रही है और अभी ही उन्हें निद्रा आई है रुकमिनी राधा की सक्षियों से कृष्ण द्वारा मिलने के लिए कहने के बारे में बताती है तो उतने में ही राधा उठ जाती है और कहती है कि कृष्ण ने आज मुझसे मिलने के लिए किसी को भेजा है रुकमिनी आश्यरे चकित हो जाती है केवल कृष्ण जी का नाम लेने से राधा जाकरत हो गई और उन्हीं के बारे में पूछने लगी इतना ही नहीं जब राधा को पता चला कि कृष्ण ने उनके लिए प्रसाद भेजा है तो वो बिना कुछ सोचे रुकमिणी से वो गर्म दूद लेके पी जाती है जिसे देख कि उनके पैरों में चाले पड़े हुए है जिसे देखकर वो हैरान रह जाती है और पूछती है कि प्रभु आप कहां पैदल गए थे जो आपके पैरों में चाले पड़ गए तो श्री कृष्ण बोले आपने गलती से राधा जी को गर्म दूद पिलाया था जो राधा एक ह कृष्ण के प्रेम की पराकाश्ठह का पता चलता है कि प्रेम शरीर से नहीं आत्मा से होता है जो हमेशा राधा के रिदय में कृष्ण के चरन कमल के रूप में विराज्मान रहता है एक कथा में आता है कि ब्रम्भा जी ने प्रत window लोक आकर व्रंदावन में पहले राधा और कृष्ण का वेवाह करवाया था पर इसके बारे में ज्यादा जानकरी नहीं है राधा भी व्रंदावन में कृष्ण की भक्ती के साथ अपना जीवन व्यतीत करने लगती है और कहा जाता है कि यादव पुत्र अभिमन्यू या आय पूर्वक जुड़ी रहती है बहुत वर्षों बाद जब राधा अपना वैवाहिक जीवन बहुत अच्छे से निभालेती है वो समस्त्र जिम्मेदारियों से मुक्त हो जाती है तो फिर वो कृष्ण के पास द्वार्का आती है द्वार्का पहुंचने के पश्चात राध कृष्ण के महल में निवास करने लगी और कृष्ण ने भी उन्हें महल में देविका के रूप में नियुक्त किया जिससे राधा महल में काम करने के साथ साथ समय मिलने पर कृष्ण की भक्ति और उनसे प्रेम पूर्वक बाते कर सकती थी परन्तु कृष्ण तो अब अपन सताने लगा कि कृष्णी की जो मनोहर छवी उनके रिदय में है वो कहीं धुमिल ना हो जाए इसी डर से राधा ने चुपचाप तरीके से राजभवन और द्वार का नगरी भी छोड़ दी जिसके बाद ऐसे ही कुछ समय और बिताने के बाद जब राधा का अंधिम समय पासा खो गए और उन्होंने राधा से अंतिम समय में कुछ मांगने को कहा जिस पर राधा ने उनके सामने एक ही इच्छा परकट की थी कि वो अपने जीवन के अंतिम शणों में कृष्ण का वही रूप देखना चाहती है जैसा वो व्रंदावन में देखा करती थी वो उन्हें वही बासूरी की मीठी धुन बजाते हुए सुनना चाहती है दोस्तों राधा का बस इतना कहना था कि कृष्ण ने अपनी बासूरी उठाई और वही मीठी धुन बजाने लगे और बासूरी बजाते हुए कृष्ण और उनकी धुन सुनती राधा दोनों के ही आखों से प् ये बासूरी को वहीं तोड़ कर फेंग दिया था तो ऐसे राधा की मृत्यू के साथ ही कृष्ण ने बासूरी से भी हमेशा के लिए मुख मोड लिया कि बासूरी और राधा का एक अद्भुत रिश्टा था इसलिए राधा की मृत्यू के पश्चार कृष्ण ने अपने शे